Special good afternoon to all of you. आज की यह वीडियो यूपी Polytechnic के सभी स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप फर्स्ट सेमेस्टर से हो, थर्ड सेमेस्टर से हो, फिफ्थ सेमेस्टर से हो या फिर पास आउट हो चुके हैं। आज की इस वीडियो में पता चलेगा कि फाइनल ईयर वालों की Marksheet कब तक आपके हाथों में मिलेगी और साथ ही साथ फर्स्ट ईयर वाले, सेकेंड ईयर वाले और फाइनल ईयर वाले जो होते हैं वह क्या गलती कर देते हैं जिसका खामियाजा आगे चल के भुगतना पड़ता है जब उनसे पिछले सेमेस्टर की Marksheet मांगी जाती है। इतना ही नहीं, कई कई ऐसा चीजें हो जाती है जिसमें कि स्टूडेंट से जैसे कि आ, मतलब पास तो है लेकिन अगले सेमेस्टर में बैक दिखाने लगता है। कभी कभी ऐसे कई स्टूडेंट, अभी पिछले भी एक स्टूडेंट आया था जो कि हर सेमेस्टर में पास हो चुका है लेकिन वह छठे सेमेस्टर में पहुंच चुका और उसको पता चलता है छठे सेमेस्टर में पहुंचने के बाद उसका अप्लाइड केमिस्ट्री में बैक लगा हुआ है। इसी वजह से यह वीडियो इंपॉर्टेंट हो जाती है, अंत तक देखिए और सभी चीजें स्टेप बाय स्टेप समझाता हूं, ठीक है। और साथ ही साथ लाइक करने की कोई जरूरत नहीं, बस जरूरत है शेयर करने की, क्योंकि अपडेट इंपॉर्टेंट है। हर बार हर सेमेस्टर में यह बात बताता हूं, इस बार भी बता रहा हूं, यह काम करके रख लीजिएगा। चलिए आइए अपडेट की तरफ लेके चलते हैं। लेकिन उससे पहले बता दें आपको कि यदि अभी तक आपने study powerpoint ऐप पे Course वगैरह नहीं ज्वाइन किए, आपकी जो भी ब्रांच सेमेस्टर है उसके अकॉर्डिंग Course चल रहे हैं और आज क्रिसमस डे है तो काफी अच्छा ऑफर वगैरह भी चल रहा है, ठीक है। तो काफी सारे Course जो भी ऑनलाइन क्लास करना चाहते हैं यहाँ से एडमिशन लेके लाइव क्लास कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अब तो टू फोर सिक्स सेमेस्टर जल्दी स्टार्ट होने वाला है, ठीक है, जैसे ही आपका एग्जाम होगा तो काफी। अब बाकी study powerpoint ऐप पे फर्स्ट सेमेस्टर की क्लास बिल्कुल फ्री है, जो भी उसके नोट्स पीडीएफ है सब कुछ फ्री है, तो जा करके उसको भी एक बार देख सकते हैं। तो चलिए अपडेट की तरफ चलते हैं। तो अगर हम डेट एक मोटा मोटा माने तो वह डेट था चार दिसंबर दो हजार बाईस, ठीक है, चार दिसंबर दो हजार बाईस, जब आप सभी स्टूडेंट का रीचेक और स्क्रूटनी का रिजल्ट आ चुका। जो फर्स्ट ईयर वाले हैं वो नहीं समझ पा रहे हैं तो उनको एक बता दूं कि जैसे कॉपी आपकी मान लो चेक हो गई, रिजल्ट आ गया, अगर किसी स्टूडेंट का फेल है या कर लीजिए बैक लगा है तो उसका कॉपी अगेन चेक होता है, जिसे रीचेक या स्क्रूटनी के नाम से आते हैं। मोटा मोटा बस इतना समझ लो, ठीक है। तो वह डेट था चार दिसंबर दो हज़ार बाईस जब आपका स्क्रूटनी का रिजल्ट आ गया और रिवैल्यूएशन का, जिसमें काफी स्टूडेंट पास नहीं हुए, सिर्फ दस परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहां से पहले बता देते हैं फाइनल ईयर वालों को, वो समझ ले उनकी Marksheet कब आई। देखिए चार दिसंबर दो हज़ार बाईस को जब ये सब हो गया तब उसके बाद से Marksheet बनना स्टार्ट हुई है। यह चीज जो है अभी बात हो रही थी तो यह लगभग दस दिसंबर के आसपास से, दस दिसंबर दो हज़ार बाईस से आपकी Marksheet बोर्ड में प्रिंट होना चालू हो चुकी थी और काफी एक लंबा प्रोसेस होता है। कई लोगों का दावा है कि बहुत जल्दी जल्दी मिल जाएगा आपको, जनवरी में मिल जाएगा, तो आप ऐसा मत सोचिए कि आपको जनवरी में मिल जाएगा। इसमें कई रीजन होते हैं, सब चीज स्टेप बाय स्टेप समझाता हूं। तो आपका इतने तारीख से प्रिंट होना स्टार्ट हो चुका है, लेकिन आपके हाथों में मैं आपकी जानकारी बता दूं, मिनिमम कम से कम आपको तीन मंथ का टाइम लग जाएगा।
ठीक है, तीन मंथ का टाइम लग जाएगा। हाँ, किसी किसी का पांच मंथ भी जा सकता है और किसी किसी मंथ का दो मंथ में ही मिल जाएंगे, मतलब जनवरी लास्ट के आसपास मिल जाएंगे। वह डिपेंड करता है बोर्ड से, मतलब लखनऊ से वह कॉलेज कितना दूर है, क्योंकि यहाँ से देखिए मतलब जहां भी प्रिंट होता है वहां पहले प्रिंट होता है, प्रिंट होने के बाद इसे भेजा जाता है भाई, मतलब डाक के माध्यम से जो संस्थान है उनके पास भेज दिया जाता है, तो उनके पास चल जाता है, तो भाई वो भी दो चार दस दिन पंद्रह दिन में बताते हैं इधर उधर करके, तो एक लंबा समय लगेगा इसमें। तो आप और इसके वजह से काफी स्टूडेंट को जैसे जो वैकेंसी वगैरह आई उसमें काफी दिक्कतें हो गई, तो ये चीज तो अच्छी नहीं है, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग मान के चलिए, जो आप लोग को हाथों में एक एवरेज बता दे रहा हूं, जैसे जो पास में कॉलेज होंगे उनका थोड़ा पहले मिल सकता है जनवरी लास्ट तक, लेकिन जो थोड़ा लेट होंगे उनका March last, April last, मई लास्ट, ठीक है, फरवरी लास्ट, ऐसे करके उनको मिलेगा, इतने जल्दी नहीं मिलने वाला। आप आप खुद सोचिए कि जब एक एग्जाम कराना जिसमें कोई काम नहीं है, सब ऑनलाइन काम होते हैं, ठीक है, मतलब जो भी चीजें उसका जैसे डाटा देना, सेमेस्टर कराना, ये सब बहुत लंबा काम थोड़ी है, तो इसमें इतना टाइम, इसमें तो भेजने वाली बात है, तो इसमें एक लंबा समय लगता है। इतना ही नहीं साथियों, अगर इसमें आपका कुछ गलत लिख के आ जाता है, जैसे मान लीजिए मेरा नाम अंकित है, मैं अभी आपको समझाता हूं, जैसे मान लीजिए मेरा नाम अंकित है, ठीक है, तो अंकित है, तो मेरा नाम ऐसे पूरा एकदम हिंदी में लिखा हुआ एकदम सही आया, जबकि और भी स्टूडेंट का नाम मेरे कंप्यूटर से जनरेट होता है हिंदी में नाम, तो वहां पे क्या ना एक स्टूडेंट का नाम सिर्फ ऐसे ही जनरेट कर दिया, ठीक है, ऐसे ही जनरेट कर दिया, ठीक। तो ऐसा कई सारी चीजें होती हैं, जैसे कुछ लोग राहुल लिखते हैं, कभी कभी क्या होता है राहुल, जैसे जैसे देखिए राहुल हो गया, ऐसा मंत्रा लगा के भेज देता है, तो ये गलत हो जाता है, तो ये करेक्शन जाता है, तो इसमें भी बहुत लंबा समय लगता है। अभी जो 2021 पास आउट है उनकी Marksheet गई है, या कभी कभी स्टूडेंट का फोटो नहीं आता है, ठीक है, तो उनकी Marksheet वापस जाती है, और या फिर जो भी चीजें होती हैं, या फिर कल सर्टिफिकेट वापस जाता है, वो जल्दी नहीं आता, उसमें बहुत लंबा समय लगता है। 2021 में जो गया अभी तक आया नहीं है किसी का, तो ये चीज है फाइनल ईयर वालों के लिए। फर्स्ट ईयर वाले, सेकंड ईयर वाले और फाइनल ईयर वाले जो अभी है फर्स्ट थर्ड फिफ्थ सेमेस्टर, उनके लिए कुछ अपडेट है वो समझा देता हूँ, बाकी फाइनल ईयर समझ चुके होंगे। अब समझिए, देखिए आपसे मैं एक चीज कहना चाहता हूं और हर सेमेस्टर में यह बात बताता हूं, लेकिन स्टूडेंट गलती कर देते हैं। आइए आपको बताता हूं क्या। देखिए आप चाहे फर्स्ट सेमेस्टर से में हो, ठीक है, चाहे आप थर्ड में हो, ठीक है, चाहे आप फिफ्थ में हो, ठीक, तो आप किसी भी सेमेस्टर में रहिए और जिस भी सेमेस्टर का आप एग्जाम देते हैं, जैसे ही रिजल्ट आए उसका प्रिंट आउट निकलवा लीजिए। स्टूडेंट गलती करते हैं कि हम पीडीएफ बना के अपने ईमेल आईडी में रख ले रहे हैं, हम हम मोबाइल में रख ले रहे हैं, हम यहाँ रख ले रहे हैं, हम भाई वो सब ठीक है, सब रखो, अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं होता है, बीस रुपए लगते हैं, ठीक है, बीस पच्चीस रुपए मान लो, पेज दाम बढ़ गया, पच्चीस रुपए लगता होगा, एक्सेल बॉन्ड का पेपर आता, थोड़ा मोटा कागज आता, उस पर अपनी Marksheet को प्रिंट करा लिया कीजिए आप लोग, ठीक है। आप लोग नहीं समझते हैं। अभी एक लड़की थी जैसे आ, मतलब कि कह रही थी कि अभी हम बात हो रही थी, वो जिसे केमिस्ट्री में उसका बैक था, तो मान लो इलेक्ट्रॉनिक था, तो कई सेमेस्टर का रिजल्ट आया, किसी भी सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं रखी, कह रही कि ऐसे रखे थे मोबाइल में होगा इधर होगा। भाई दिक्कत है, क्या प्रूफ दिखाओगे कल? आपको मैं बता दूं, ऐसे दो तीन केस मेरे पास आए थे जिसमें कि स्टूडेंट पास है, हर सेमेस्टर में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जैसे वे पांचवें सेमेस्टर पहुंचते हैं, छठे में पहुंचते हैं, रिजल्ट उनके पास है प्रूफ के तौर पे कि भाई हम पास हैं, हमारे पास है, लेकिन दिखाने लगता है नहीं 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 नहीं, नहीं तुम केमिस्ट्री में अप्लाइड केमिस्ट्री या अप्लाइड फिजिक्स ऐसे कुछ करके इसमें तुम्हारा बैक है। तब कॉल करते हैं सर अब क्या करें, अब क्या कर सकते हैं, जाओ bteup दिखाओ प्रूफ किए है, तो बहुत एक लंबा प्रोसेस हो जाएगा, उसमें कोर्ट वोट बहुत लंबा हो जाएगा। क्यों ये सब बवाल रखना चाहते हो? इससे कहना चाहता हूं कि कोई भी सेमेस्टर का रिजल्ट आए, यहाँ तक कि रिवैल्यूएशन का भी कराओ तो उसका भी एक रिजल्ट आता है, उसको भी प्रिंट करा के रख लो। बीस पच्चीस रुपए बहुत बड़ी बात नहीं होती है, उतने तो चाय पी जाओगे कहीं पे, ठीक है। तो ये सब काम कर लिया कीजिए, इतने लापरवाह मत बनिए, क्योंकि कई स्टूडेंट मैं उनको समझाते समझाते थक जाता हूँ कि आ, करा लो भाई करा लो, फिर बाद में आते हैं वही रोना रोते हैं। और देखिए इसका एक और फायदा मैं आपको बताता हूँ क्या, देखिए जब आप पास आउट हो जाएंगे ना, तो कंपनियां, कई कंपनी क्या करती है ना, कहती है कि आप हर सेमेस्टर का मुझे रिजल्ट दिखाओ, मैं first year second year third year का रिजल्ट देखना चाहता हूं, तो आपके पास होगा ही नहीं, आप सिर्फ फाइनल ईयर का दिखाएंगे तो वैलिड मतलब थोड़ा दिक्कत हो जाता है। और साथ ही साथ जब कुछ वैकेंसी ऐसी आती है या कुछ ऐसे फॉर्म आते हैं जो सर, मतलब सरकारी नौकरियां जो आती हैं, उसमें क्या होता है भाई मांगता है सीधे सीधे आप फर्स्ट ईयर का मार्क्स बताओ या एक ईयर का मार्क्स बताओ, सेकंड ईयर बताओ, थर्ड ईयर, ऐसे करके पूछ देता है। अभी हम यूराइज पे ही काम कर रहे थे, उसमें खुद ऐसे डाटा कहा है भरने के, एक एक सेमेस्टर बताओ। तो मैं तो जो अपने फर्स्ट सेमेस्टर का मेरी जो भी Marksheet थी, मेरी फर्स्ट ईयर की थी, सेकेंड ईयर की थी, फिर थर्ड ईयर तो पास में है वो तो रहेगा ही, तो ये तो मेरे पास था, ये दोनों मेरा नहीं था, गाँव छूट गया था, मैं गया इसको लेके आया, ठीक है, इसको लेके आया, पूरा डाटा मैंने अच्छे से भरा, ठीक है। तो इसीलिए कह रहा हूं यह काम कराना बहुत जरूरी है और अपने सभी साथियों को भी बता दीजिए, अगर आप लापरवाही करेंगे कल रोते हुए आओगे, आपका यह डाटा आपकी जिम्मेदारी रखना। कई स्टूडेंट कहते हैं कॉलेज वाला देगा, बोर्ड देगा, bteup पे दोबारा नहीं मिलता, कॉलेज वाले आपका क्यों जिम्मेदारी लेंगे जब आप अपने से खुद नहीं इतने लापरवाह हो जाएंगे। तो ये वीडियो उनके लिए है जो ज्यादा लापरवाही कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपसे बस यही कहना चाहता हूँ, अपना काम खुद से करिए और ये सब छोटी छोटी बातें हर सेमेस्टर में बताता हूँ, लेकिन फिर भी नहीं सुनते तो अब उनके लिए कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो आशा यह करता हूँ कि first year second year third year और जो पास आउट होंगे वो अपनी Marksheet या फिर रिवैल्यूएशन का जो रिजल्ट आया है उसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रखिए, चाहे उसका काम हो चाहे ना हो, फिर भी उसे रखिए, ठीक है। आगे चल के कहीं ना कहीं वो काम आएगा। और हाँ, आ, मतलब नॉर्मल कागज पे मत कराना, एक्सेल बॉन्ड पे कराना, थोड़ा अच्छा लग रहेगा, लॉन्ग टाइम तक चलेगा भी। I hope सब चीजें समझे होंगे। कब फाइनल ईयर की Marksheet आएगी, first year, second year, third year की Marksheet ऐसे आपको बनानी है, यह भी पता चल चुका है। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हो, एक छोटा सा मोटिवेशन मिलता है। बाकी शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ ताकि सबको पता चल जाए भाई कि क्यों रखना इतना जरूरी है। बाकी यह वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.